बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ईद मुबारक। I hope आप सब ठीक होंगे और आप सबकी ईद भी बहुत अच्छी गुजरी होगी। आज आपके लिए पाकिस्तानी स्टाइल में mawa sewiyan बनाते हैं, वो भी विदाउट शुगर। इन Healthy sewiyan को आप ईद पे या किसी भी इवेंट में बनाएं और ख़ूब लुत्फ़ उठाएं। चलिए सेवियों को कुक करते हैं। First of all pre heated pan में वन टीस्पून देसी घी ऐड करें। फिर वन कप ग्राइंडेड फूल मखाने और वन कप साबुत फूल मखाने ऐड करें। इन्हें दो से तीन मिनट तक पकाएं ताकि ये क्रंची हो जाएं और हाथ से इजीली टूट जाएं। रोस्टेड मखानों को एक बाउल में ऐड करके साइड पे रख दें। दोबारा से प्री हीटेड पैन में वन टीस्पून देसी घी ऐड करें। फिर इसमें टू टेबलस्पून चॉप्ड बादाम, टू टेबलस्पून चॉप्ड पिस्ते, टू टेबलस्पून चॉप्ड काजू, टू टेबलस्पून चारों मगज़, टू टेबलस्पून ग्रेटेड नारियल और वन टेबलस्पून मेवा ऐड करके इसे चंद सेकंड के लिए रोस्ट कर लें। फ्राई नट्स को एक ट्रे में ऐड करें और उन्हें भी साइड पे रख दें। फिर से प्री हीटेड पैन में वन टीस्पून देसी घी ऐड करें। वन कप खोया ऐड करें और इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लें। खोया टोटली ऑप्शनल है, आप खोए की जगह फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। भुने हुए खोए को एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके साइड पे रखें। एक बार फिर से प्री हीटेड पैन में वन टीस्पून देसी घी ऐड करें। फिर इसमें दो सौ पचास ग्राम बारीक वीट सेवियाँ यानी एक पैकेट ऐड करें। सेवियों को भी दो से तीन मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। तमाम इंग्रेडिएंट्स को पहले भून लेने से सेवियों की शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी। जब सेवियाँ रोस्ट हो जाएँ तो चूल्हा बंद कर दें और तमाम सेवियों में एक कप गर्म दूध फैला दें। इस मेथड से आपकी सेवियाँ अकड़ेंगी नहीं, सॉफ्ट बनेंगी। स्पैचुला की हेल्प से सेवियों को दूध में डिप करें। सेवियों को भी कवर करके साइड पे रख दें। अब सेवियों का फाइनल स्टेप है। इसके लिए एक डीप पॉट लेंगे, उसे प्री हीट कर लेंगे। इसमें वन टीस्पून देसी घी ऐड करें। वन इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन लौंग और पाँच हरी इलायची ऐड करें। इन्हें भी चंद सेकंड के लिए रोस्ट कर लें। फिर इसमें वन कप शक्कर ऐड करें। आप शक्कर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमारे लिए इतना स्वीट इनफ होगा। शक्कर को भी चंद सेकंड के लिए रोस्ट कर लेंगे। जब शक्कर मेल्ट होना शुरू हो जाए, इसमें बबल्स बनना स्टार्ट हो जाएं, तो इसमें थ्री से फोर कप पानी ऐड करें। तो इसमें कांस्टेंट चम्मच चलाएं ताकि इसकी गुठलियाँ ना बने और शक्कर फ़ौरन डिज़ोल्व हो जाए। Then इसमें वन पिंच ज़ाफ़रान ऐड करें। ज़ाफ़रान भी ऑप्शन है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें वन फोर टी स्पून केवड़ा एसेंस ऐड करें। इसे चंद सेकंड के लिए कवर कर दें ताकि इसमें बॉयल आ जाए। बॉयल आने के बाद इसकी थिकनेस हनी जैसी हो, बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना हो। आप हाथ की मदद से चेक कर सकते हैं। फिर इसमें रोस्टेड मखाना ऐड करें जो कि दो कप हैं। इन्हें एक मिनट के लिए पानी में उबाल लें ताकि ये कुक हो जाएं और सॉफ्ट हो जाएं। फिर वन कप रोस्टेड खोया ऐड करें, उसे भी शीरे में मिक्स कर लें। वन कप के करीब रोस्टेड नट्स ऐड करें। फ्लेम को स्लो टू मीडियम रखिएगा। फिर इसमें सेवियाँ ऐड करेंगे जिनमें गर्म दूध ऐड करके हमने साइड में रखा था। सेवियों को ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें ताकि तमाम इंग्रेडिएंट्स शीरे में यकजा हो जाएं। फिर सेवियों को कवर करके पाँच मिनट के लिए स्लो हीट पे दम पे रख देंगे। सेवियों को कंप्लीट ड्राई ना करिएगा, इसमें थोड़ी सी नमी और थोड़ा सा मॉइस्चर बाकी रहे। इससे ये खाने में बहुत जूसी और बहुत सॉफ्ट फील होंगी। ये लें जी, super healthy super delicious mawa sewiyan ready हैं। इन सेवियों को खूबसूरत से बाउल में डिश आउट कर लेंगे।
एट the end इन सेवइयों को खोए की बॉल्स और डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर से गार्निश कर लेंगे। आप इस रेसिपी में अपनी चॉइस के नट्स यूज़ कर सकते हैं जो आपको और आपकी फैमिली को अच्छे लगें। ये सुपर Healthy sewiyan आपकी फैमिली को बहुत पसंद आने वाली हैं, इन्हें ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे साथ अपना फ़ीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। स्पेशली ये Healthy sewiyan बच्चों और बुज़ुर्गों को ज़रूर बना के दें ताकि उनका स्टेमिना बूस्ट हो और वो एक अच्छी हेल्दी लाइफ स्पेंड करें। इन सेवइयों में एक एक इंग्रेडिएंट ग़िज़ाइयत से भरपूर है, सो don't skip this sewiyan. Healthy food खाएं, हेल्दी लाइफ स्पेंड करें। ईद उल अज़हा में भी इस यूनिक सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। इन तमाम हेल्दी रेसिपीज़ के साथ मुझे और मेरी फैमिली को दुआ में याद रखिएगा। इसी के साथ अपनी होस्ट को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।